अगर आपको लाइफ में ग्रो करना है, आगे बढ़ना है, अर्निंग करनी है, पैसे कमाने हैं, अमीर बनना है, बड़ा बनना है, नाम कमाना है, शोहरत कमानी है, तो दो चीजें, या तो आप Kuch alag karo या तो जो चीजें लोग कर रहे हैं उसको alag tarike se karo.
Down.
Hello दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद kaish manihar और आज की इस वीडियो में हम Kuch alag करने वाले हैं। और हाँ, हम बात भी करने वाले हैं कि लाइफ में Kuch alag karo. जी हाँ दोस्तों, हम कुछ भी करते हैं तो अक्सर हमारे अंदर सोच होती है कि कोई हमें कुछ बता दे, कोई हमें कुछ गाइडेंस दे दे, या कि हम देख ले कि वो बंदा क्या किया, उस बंदे ने कैसे किया और हम उस चीज को पा ले। उसने पा लिया, उसने कर लिया तो आसान होगा, मैं भी कर जाऊंगा, मैं भी कर लूंगा। यार वो वो चीज ट्राई कर रहा था, फेल हो गया, जब वो फेल हो गया तो मैं क्यों कर पाऊंगा, मैं भी नहीं कर सकता, और अपन पीछे हट जाते हैं। तो पहली चीज, हमें कभी कोई चीज ऐसी करनी ही नहीं है जो हम ये देख करके करें कि उसने की, वो कर गया तो हम भी कर जाएंगे। और ना ही हमें कोई भी चीज ये सोच करके नहीं करनी है कि वो नहीं किया या उसने किया तो वो फेल हो गया, और जब वो फेल हो गया या उसने नहीं किया तो मैं कैसे कर पाऊंगा। समझ रहे हो आप मेरी बात? तो ऐसे में होता क्या है, हम कहीं ना कहीं भेड़ चाल चलने लगते हैं। यानी कि जहां पर भी भेड़ों की या जहां पर भी भीड़ की दिशा है, डायरेक्शन है, जहां पर भी मेजोरिटी ऑफ पीपल जा रही है, बस हम भी वहां चले जाते हैं। छह दोस्तों का ग्रुप है, दस दोस्तों का ग्रुप है, टेंथ में बीस दोस्तों का ग्रुप है। यार मेरे फ्रेंड ने मैथ लिया, मेरे फ्रेंड ने कॉमर्स लिया, मेरे फ्रेंड ने बायो लिया, हम भी ले लेते हैं। हम कभी भी सब्जेक्ट्स चूज करते समय दो गलतियां करते हैं। एक वो जो हम ये देख करके लेते हैं, यार मेरा फ्रेंड ले रहा है मैं भी लूंगा subject, math, bio, physics, commerce, arts, ये देख करके कि मेरे फ्रेंड ने लिया मैं भी लूंगा, साथ में जाएंगे साथ में पढ़ेंगे, भेड़ चाल। और दूसरी चीज, हम कोई भी सब्जेक्ट चूज करते समय ये देखते हैं कि यार मैं मैथ नहीं लूंगा क्योंकि मुझसे मैथ नहीं आती, मैं बायो ले लूंगा। तो यहां पर बायो लेने का रीजन क्या बना, क्योंकि मैथ नहीं आती।
तो आप तो यहीं पर सबसे पीछे हो गए। आपने अपनी लाइफ का इतना इंपॉर्टेंट डिसीजन क्रॉस कटिंग करके लिया, यार मुझे वो नहीं आता तो मैं ये ले लेता हूं, जो कि सबसे बड़ी गलती है। हमें कोई चीज इसलिए करनी है क्योंकि वो मुझे करनी है। हमें कोई चीज इसलिए नहीं करनी क्योंकि मुझे वो नहीं करनी थी इसलिए मैंने ये की। लाइफ का सब्जेक्ट चूज करने का सबसे सबसे बड़ी गलती बच्चों में यही होती है, क्योंकि वो ये चीज सोच करके सब्जेक्ट लेते हैं कि यार मुझे वो नहीं पसंद तो मैं ये ले लेता हूं। तो जिस चीज की शुरुआत ही आपकी नापसंद से हुई है, पसंद से नहीं हुई है, तो उस चीज में आप आगे बढ़ ही कैसे सकते हो, उसमें आप ग्रो ही कैसे कर पाओगे। हमारा मेन मोटिव क्या होना चाहिए, यार वो मुझे अच्छे से आता है इसलिए मैं लूंगा, उसमें मुझे इंटरेस्ट है इसलिए मैं वो लूंगा सब्जेक्ट। तो जब हम नापसंद से अपने सब्जेक्ट को चूज करते हैं तो हम कोई भी चीज अलग तरीके से नहीं कर पाते। अगर आपको लाइफ में ग्रो करना है, आगे बढ़ना है, अर्निंग करनी है, पैसे कमाने हैं, अमीर बनना है, बड़ा बनना है, नाम कमाना है, शोहरत कमानी है, तो दो चीजें, या तो आप Kuch alag karo या तो जो चीजें लोग कर रहे हैं उसको alag tarike se karo. ओला एंड उबर, स्टार्टिंग में उनकी खुद की कोई भी कार्स नहीं थी, बस उनके पास एक ब्रिलियंट आइडिया था। उन्होंने क्या किया, यार टैक्सी ड्राइवर से टैक्सी चल रही है, यार पैसेंजर्स हैं उनको टैक्सी चाहिए, बट उनको जब चाहिए वो मिल नहीं पाती, उनको घर पे चाहिए सर्विस अवेलेबल नहीं है। उन्होंने बस नेटवर्क बना दिया, आपको पैसेंजर चाहिए मिलेगा, आपको टैक्सी चाहिए मिलेगी, बीच में से थोड़ा सा कमीशन ले लिया, वो भी खुश वो भी खुश, समाज का भी भला हुआ और उससे वो मिलियन डॉलर की कंपनी बन गई। उन्होंने क्या किया, बस Kuch alag किया, बस Kuch alag किया। अब उनके जब कॉम्पिटिटर्स आते हैं, जैसे जूम कार, सर्विस है टैक्सी की ही, कार्स की ही, बट उन्होंने क्या किया, उसी चीज को Kuch alag tarike से किया। तो हम लाइफ में सिर्फ तभी आगे बढ़ सकते हैं जब हम Kuch alag करें।
आगे बढ़ने का मतलब ये नहीं होता कि तीस हजार की जॉब कर ली। आगे बढ़ने का ये मतलब नहीं होता कि पापा के साथ काम पे बैठ गए, धंधे पे बैठ गए, बाप ने जो विरासत में बिजनेस दिया वो कर लिया। अलग करना वो होता है कि पापा ने मुझे, मेरे बाप ने मुझे वो चीज उस पोजीशन पे दी, लेकिन मैंने उस पे अपनी नॉलेज, अपनी मेहनत, अपनी डेडिकेशन उसमें लगा करके मैंने उसको जमीन से आसमान पे पहुंचा दिया। क्योंकि मेरे पापा जो करते चले आ रहे थे, मैंने पूरा सिस्टम ही बदल दिया, मैंने उस चीज को अलग तरीके से किया। आप क्या सोचते हैं, जितने भी आई I T होते हैं वो सारा क्या जॉब ज्वाइन कर लेते हैं? फोर्टीन एल पी ए मिल गया, अपने लिए बहुत बड़ी बात है, लेकिन उनके लिए तो हर बंदे को मिल रहा है, वो तो आसपास देख ही रहे हैं यार, उसका अठारह एल पी ए का प्लेसमेंट हुआ, उस, उसका सोलह एल पी ए का प्लेसमेंट हुआ, उसका चौबीस एल पी ए का प्लेसमेंट हुआ, और उनका खुद का सोलह एल पी ए का प्लेसमेंट हुआ एटलीस्ट। बट I I T की सोच डिफरेंट होती है, होती है, मैंने देखा है, मेरे फ्रेंड्स हैं, तो वो जॉब ज्वाइन ही नहीं करते। और कुछ ऐसे होते हैं जो जॉब ज्वाइन करके चार से छह साल अच्छे खासे पैकेज पे काम करके, सेविंग्स करके अपना खुद का स्टार्टअप स्टार्ट करते हैं। क्यों? स्टार्टअप क्या है? खुद के अंदर भरोसा होना चाहिए, न जाने कितनों महीने आपकी सैलरी नहीं आएगी, कितने एम्प्लॉइज थोड़े बहुत ही आपके नीचे काम करेंगे, आपको अपनी सैलरी या अपने सेविंग्स आपको उनको एज अ सैलरी देना पड़ेगा, क्योंकि आपका कंपनी, आपका बिजनेस ग्रो नहीं कर रहा होगा उस टाइम पे, इनिशियल स्टेज पे होगा। वो सारा अच्छी खासी स्टेबल लाइफ छोड़ करके आई I T खुद का स्टार्टअप स्टार्ट करते हैं। Amazon dot com, Jeff Bezos, अच्छी खासी स्टेबल सैलरीड लाइफ उन्होंने छोड़ करके Amazon dot com start किया अपने गैराज से, एक कंप्यूटर लेकर के बुक सेलिंग, बस Amazon dot com. और आज Amazon कहां पर है आप खुद जानते हैं, मुझसे ज्यादा अच्छी तरह जानते होंगे, कई सारे प्रोडक्ट्स आप खरीदते रहते होंगे। अगर उस दिन जेफ बेजोस ने भी यही सोचा होता कि यार अच्छी खासी जॉब है, लाइफ है, यार मैं अपना कंफर्ट जोन क्यों छोड़ूं, तो वो आज इस पोजीशन पर पहुंचने की सोच भी नहीं सकते थे जहां पर वो आज हैं। तो कुछ अलग करना पड़ेगा, आप कुछ अलग अचीव करना चाहते हो तो कुछ अलग करना पड़ेगा, या किसी भी चीज को अलग तरीके से करना पड़ेगा। मैं आपको एक YouTube का एग्जाम्पल देता हूं। हमारे टेक्निकल गुरुजी अच्छे खासे सब्सक्राइबर, बहुत अच्छे टेक टॉक्स देते हैं, बहुत अच्छे वीडियोस बनाते हैं, टेक्नोलॉजी एक्सप्लेन करते हैं, बहुत बढ़िया।
अब उनके सामने कोई भी टेक्निकल चैनल टिकना बहुत बड़ी बात है, लेकिन एक चैनल टिका, सिर्फ टिका ही नहीं, तेजी से ग्रो भी किया। और वो चैनल कौन सा है? टेक्निकल दोस्त, टेक्निकल दोस्त फैमिली। क्योंकि उसने क्या किया, टेक्निकल न्यूज ही दी, टेक टॉक्स ही दी, टेक्नोलॉजी के बारे में ही बताया, बट alag tarike se। उन्होंने सेम चीज की बट alag tarike से की। वो बहुत ज्यादा एंटरटेन करते हैं अपने टेक्निकल वीडियोस पे। तो बस मैं दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहता था, या तो आप Kuch alag karo या तो आप किसी भी चीज को करो तो alag tarike से करो, जिससे आप लाइफ में आगे बढ़ सको। उम्मीद करता हूं आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और खुद को पॉजिटिविटी से घेरे रखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। जय हिंद, वंदे मातरम।